दोस्तों, आज इस वीडियो में बताने वाला हूं कि सैमसंग के स्मार्ट टीवी में आप किस तरह से MX Player TV के एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं, क्योंकि MX Player TV जो है वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में अच्छी अच्छी वेब सीरीज दिखाती है, बहुत सारी मूवीज दिखाती है। तो ये जो एप्लीकेशन है वो आपको एंड्रॉइड पे देखने को मिलता था, जितने भी एंड्रॉइड टीवी है उसमें सपोर्टेड था, बट यहाँ पे ऑफिशियली अनाउंस कर दिया गया है samsung tv के लिए। किस तरह से इसे इंस्टॉल किया जाता है वो सारा कुछ इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आप अपने होम बटन को प्रेस करेंगे, देन यहाँ पे आपको इस तरह का इंटरफेस आएगा। बेसिकली ये जो इंटरफेस है वो 2022 वाला है, लेटेस्ट वर्जन वाला है। अगर आपके पास पुराना वर्जन है उसमें भी आपको ऐप स्टोर देखने को मिलेगा। वहां पे बेसिकली ऐप स्टोर को ओपन कर लेना है। ऐप स्टोर को ओपन करने के बाद सर्च बार में सर्च करना है MX Player TV। Search करने के बाद यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस आएगा। बेसिकली अगर आप इसे इंस्टॉल नहीं किया हो तो वहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, उसे इंस्टॉल कर ले। मैंने इंस्टॉल किया है तो इसे डायरेक्टली ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं किस तरह का इंटरफेस आ गया है। यहाँ पे सभी चीज़ें आपको दिख रही होगी, वेब सीरीज़ है, मूवीज़ है, जितने भी लेटेस्ट मूवीज़ है वो सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। आप इसे इजीली एक्सेस कर सकते हैं, जो भी चीज़ें देखना है उसे सर्च करके देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो एप्लीकेशन है MX Player TV वो आपको सैमसंग के ऐप स्टोर पे ऑफिशियली देखने को मिल रहा है। ये चीज़ जो है आपको हाल ही में ऑफिशियली लॉन्च किया गया है सैमसंग के तरफ से, जो कि सभी टीवी में आपको ये एप्लीकेशन का सपोर्ट मिल जाएगा। अगर आपको ऐप स्टोर पे अवेलेबल नहीं है तो अपने टीवी को एक बार अपडेट कर लीजिए, उसके बाद आपको ये एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा। और इस एप्लीकेशन को अपने होम स्क्रीन पे ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऐड टू होम करेंगे, देन यहाँ पे इसे स्लाइड करके जहाँ भी इसे अपने एप्लीकेशन को रखना चाहते हैं वहाँ रख सकते हैं और इस एप्लीकेशन को ईजिली यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों आई होप आपको वीडियो समझ में आ गया होगा किस तरह से आप अपने सैमसंग के स्मार्ट टीवी में एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं, चाहे वो कोई भी एप्लीकेशन हो, MX Player TV हो या अदर एप्लीकेशन। तो अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह का वीडियो आप सबके लिए लाता रहता हूँ। अगर आपको किसी तरह का क्वेरी है आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, या मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए और जाते जाते वीडियो को लाइक कर दीजिए। मैं मिलता हूं इसके अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।